हेलो दूस्तों, एवले निगम में अपका फिर से स्वागत है आज हम आपको कुछ ऐसे कोइंसीडेंसिस के बारें बताएंगे जिनने सुनकर आप लोग काफी जादा सोचने पर मजबूर हो जाएंगे के सच में कोइंसीडेंसिस हैं या फिर साजी से जचे हुए नाटक तो चुले दूस्तों शुरू करते हैं ये बात है 1937 की जब स्टेट आफ मिशिगन की डिट्रॉइट सिटी में एक बिल्डिंग के बालकुनी में एक मा अपने बच्चे को गोदी में खिला रही थी जौसफ अनलकी की वो बच्चा उन पर आकर गिरा ठीक एक साल बाद यानि 1938 में फिर से उसी सिटी में एक बच्चा बालकुनी में खेल रहा था और वो नीचे गिर गिरा नीचे जिस पर गिरा वो इनसान था जौसफ फिगलॉग गूगल पर जौसफ फिगलॉग बेबी मेंगनेट अनलकी में जिसे कई नामों से फेमस है उसी तरह उनसे जुड़ी बहुत सारी स्टोरीज भी है दोस्तो आप लोगों को क्या लगता है क्या ये एक इतवाग था ये सच में जौसफ एक बेबी मेंगनेट है हमें कमेंट मे अपनी राइज जरूर दें दोस्तो हूग विलियम्स जो इंटरनेट पर फेमस है अनसे के बेल के नाम से ऐसे हूग का नाम क्यों पड़ा आए दोस्तो जानते हैं दोस्तो इस विखती के साथ इतने हाथ से हुए और सब हाथसों में इसके साथ रहने वाले सारे लोग मारे इसे छोड़ कर दोस्तो सन 1664 में मिनाई श्रेट की लहरों में आकर एक शिप डूब गया और सारे लोग उसमें मारे गए सिर्फ एक इंसान बचा उसका नाम था हूग विलियम्स कोइंसिडेंस अब स्टाट हुए जब 1785 में फिर से हुग विलियम्स शिप में थे और फिर से निकी शिप डूब गई पर इस बार 60 लोग उस शिप में थे और उसमें से सिर्फ एक इंसान बचा जिसका नाम था हुग विलियम्स फिर से 1820 में होग विल्यम्स शिप में थे और मिनाई श्ट्रीट में आकर 25 लोग मर गए और सिर्फ एक व्यक्ती बचा जिसका नाम था होग विल्यम्स होग विल्यम्स इस नाम में ही कुछ खास है मैं ऐसा क्यों बूल रहा हूँ क्योंकि 1920 में जर्मन माइनर से एक शिप टकराई जिसमें सिर्फ दो लोग सर्वाइब होए और दोनों का नाम कोइंसिडेंटली होग विल्यम्स था आप लोगों क्या लगता है क्या एक कोइंसिडेंस है या कुछ और हमें कमेट में जरूर बताएं जल्द लोटेंगे इसके नए पार्ट के साथ